पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप और ये भीतर की बात है। भीतर की बात में चर्चा चलती है राजनीतिक गलियारे में हो रही हलचल और राजनीतिक गलियारे में आगामी समय में रची जा रही स्क्रिप्ट पर चर्चाएं होती हैं। उस स्क्रिप्ट में क्या लिखी जा रही है इस पर बाबा भीतर की बात बताते हैं। देखिए, लोकसभा 2024 का चुनाव बेहद नजदीक है। तैयारियां इंडिया गठबंधन और एनडीए घटक दल का भी चल रहा है। मामला सीटों के बंटवारे पर जहां इंडिया गठबंधन की अटकी हुई है, तो एनडीए गठबंधन ने भीतर ही भीतर सब कुछ फाइनल कर दिया है। लेकिन इन तमाम चर्चाओं के बीच में ये चर्चा बार-बार Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हो या फिर Bharat Live हो, बाबा हो, ये बात चर्चा करते रहते हैं कि समय पर लोकसभा और विधानसभा का चुनाव हो जाएगा। बाबा ने कुछ दिन पहले आपको एक खबर बताया था कि विधानसभा भंग होने वाला है, नीतीश किसी भी वक्त विधानसभा भंग कर सकते हैं और इसकी तैयारी शुरू भी हो चुकी है। क्या वाकई में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव समय पर हो जाएंगे? जो नीतीश कुमार बातें कहते रहे हैं, कई सारी चीजें और कई इशारे जो हैं वो मिल रहे हैं। कैसे मिल रहे हैं, भीतर की बात में आज इसी विषय पर चर्चा करेंगे। चलिए बाबा के पास चलते हैं, क्या कुछ बाबा के पास खबर है भीतर की बात में। बाबा, क्या जो नीतीश कुमार दावा बार-बार, जब से महागठबंधन की सरकार बनी है तब से वो बार-बार ये बात का कहते हैं कि दोनों चुनाव एक साथ होगा, लोकसभा का, विधानसभा का। आखिरकार उनके मन में जो प्रश्न उठा, आप भी लगातार कहते रहे हैं कि नीतीश कुमार विधानसभा भंग कर देंगे, ये इसका इशारा कैसे मिला, कैसे मतलब लग रहा है कि क्या कारण हो सकता है कि दोनों चुनाव एक साथ हो जाएंगे?
देखिए, मैं रत्नेश, सबसे पहले तो भीतर की बात शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा करेक्ट कर दूं कि नीतीश कुमार विधानसभा भंग करने वाले नहीं हैं।
जी। हम्म।
नीतीश कुमार के पास एक अंतिम ऑप्शन है जो कई ऑप्शनों में से होकर के आया था।
हम्म।
हमने खबर जो किया था, हालांकि हम पिछले सात आठ महीने से ये लगातार खबर कर रहे हैं जब से नीतीश कुमार और लालू प्रसाद एक साथ आए हैं और लालू प्रसाद ने Bihar में डेरा डाला है, तब से हम लगातार ये बात कह रहे हैं कि लालू प्रसाद जब सामने हो तो नीतीश कुमार असहज हो जाते हैं।
जी। जी जी बिल्कुल।
वो पूरी तरह से खुल करके न तो सरकार चला पाते हैं, न नीतियों का निर्धारण कर पाते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि उन पर कोई दबाव बना रहा है या उनके ऊपर कोई बॉस बैठा हुआ है।
जी।
तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार के पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, जिनमें से एक ऑप्शन नीतीश कुमार के पास है और वो है, अंतिम ऑप्शन है कि विधानसभा को भंग कर देना, लेकिन आखिर ये बात, ये चर्चा हम कर क्यों रहे हैं?
भंग करना, बिल्कुल। जी।
सबसे बड़ी बात यह है कि आपने सुना होगा कि नीतीश कुमार बार बार ये बात कह रहे हैं और अपने हर वो आ, मीडिया के सामने जब रूबरू होते थे तो ये कहा करते थे कि अरे वक्त से पहले भी चुनाव हो सकता है। एक तरफ ये और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी केंद्र की सरकार वो लगातार कहती रही है कि एक देश एक चुनाव, इसकी भी चर्चा हम लगातार कर चुके हैं और हमने कई बार इस चर्चा पर भी अपनी बातें रखी है, विश्लेषण किया है।
एक देश एक चुनाव, बिल्कुल।
हमने कहा था कि ये सहज नहीं होगा, इसको करने में बड़ी प्रतिक्रियाएं होंगी, बड़ी बड़ी प्रक्रियाएं हैं, कई कानूनी अड़चने आएंगी।
अड़चने आएंगी, जी।
लेकिन इसके लिए जब हम खबर कर रहे थे उसी बीच में रामनाथ कोविंद के अध्यक्षता में एक कोविंद कमेटी बनाई गई।
जी जी बिल्कुल।
उस कमेटी ने बहुत सारी बातों को, जनगणना कैसे हो, ये कैसे हो सकता है एक देश एक चुनाव, इन सारी प्रक्रियाओं पर मंथन कर रही है और उस कमेटी ने अपना रिपोर्ट भी पेश कर दिया है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अगर लोकसभा के साथ विधानसभा चुनाव होंगे तो हम Bihar की चर्चा क्यों कर रहे हैं? तो Bihar भी एक ऐसा राज्य है जो लोकसभा के साथ विधानसभा चुनाव कराने के पक्षधर हैं। नीतीश कुमार ने कई बार कहा है कि खर्च को कम करने के लिए, चूंकि आप जानते हैं कि नीतीश कुमार, अभी नीतीश कुमार को लेकर के चाहे जितनी भी बातें आप कह लीजिए कि असहज हो गए हैं, उनका दिमाग काम नहीं कर रहा है, ये नहीं हो रहा, वो नहीं, लेकिन नीतीश कुमार ने जो स्थापित किया है बहुत सारी बातें, उन बातों को आप भुला नहीं सकते।
जी। बातें बिल्कुल,
वो इतिहास के पन्नों पर अंकित हैं, उसके आधार पर आगे कई सदियों सदियों तक राजनीति चलती रहेगी।
बिल्कुल। जी जी।
अब जो सामने हमारे पास विकल्प है, उस विकल्प को लेकर के सबसे पहले तो ये जानना जरूरी होगा कि लोकसभा के साथ विधानसभा के चुनाव कैसे कराए जा सकते हैं।
कैसे कराए जाएंगे, बिल्कुल।
तो इसके लिए कोविंद कमेटी ने जो चार सूत्र बताए हैं, इन चार तरह से लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ कराए जा सकते हैं, जिनमें सबसे पहली बात है कि राष्ट्रपति या राज्यपाल अगर चाहे तो विधानसभा के बचे हुए कार्यकाल के लिए एक आम सहमति बना सकते हैं। जैसे Bihar को आप ले लीजिए, आप Bihar में 25 में चुनाव होने हैं, 2024 में अगर लोकसभा का चुनाव कराना हो तो क्या करना पड़ेगा?
जी।
तो एक उसमें रास्ता ये होगा कि सभी दल जिसके एक भी सदस्य हो वो सभी मिलकर के राज्यपाल के साथ बैठे और बैठ करके एक फॉर्मूला तय कर लिया जाए कि एक सरकार, अंतरिम सरकार बनाई जाएगी और वो अंतरिम सरकार बाकी शेष समय के लिए कार्य करेगी जिसमें सभी दल के विधायक शामिल होंगे।
लोग होंगे, बिल्कुल।
एक ये प्रक्रिया है। दूसरी प्रक्रिया है कि बचे हुए कार्यकाल के लिए सभी दलों को साथ बिठा करके और आपस में ही चर्चा करके अंतरिम सरकार बना लें कि भाई 2025 का चुनाव 2024 में ही होना है तो शेष क्या होगा, ये एक प्रक्रिया है।
शेष क्या होगा, बिल्कुल।
दूसरा है कि इसमें जो कमेटी ने अपनी रिपोर्ट पेश की है उसमें एक सौ बहत्तर एक का हवाला दिया गया है और इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि सरकार को यह अधिकार है कि वो कार्यवाहक सरकार बना सकती है जो छह महीने तक वैलिड होती है।
जी।
इसके साथ साथ अगर सरकार गिर जाए या सदन को भंग करा दिया जाए, जिसकी चर्चा मैं कर रहा था, अगर विधानसभा को भंग कराने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाए तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं चुनाव हो सकते हैं।
हम्म। हो सकता है। जी।
छह महीने का समय होता है, छह महीने चुनाव। मैं इसी बात को लेकर के कह रहा था इन सारे रिपोर्टों के आधार पर कि Bihar में 2025 में चुनाव होने हैं। अगर नीतीश कुमार असहज हो जाते हैं तो वो विधानसभा को भंग कराने की सिफारिश कर सकते हैं और विधानसभा भंग होने के बाद छह महीने तक वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर भी बने रहेंगे और इस बीच में 2024 में 25 का चुनाव हो सकता है।
चुनाव हो जाएगा। जी जी।
लेकिन अब इसके आगे की प्रक्रिया की तरफ हम बढ़ते हैं। हम Bihar का सिर्फ बात नहीं कर रहे हैं, ऐसे लगभग कई राज्य हैं जिनमें अलग-अलग तिथियों में चुनाव होना है और ये प्रक्रिया एक देश एक चुनाव कहा यह जा रहा है कि 2029 के लिए फॉर्मूला बनाया जा रहा है।
बिल्कुल।
इसका फॉर्मेट जो है 2029 के लिए तैयार किया जा रहा है। 2029 में बहुत कुछ होना है।
जी।
परिसीमन की भी बात हमने की है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमने बताया कि 2026 से 27 तक हर हाल में परिसीमन कर देना होगा लोकसभा क्षेत्र और विधानसभा क्षेत्रों का।
जी।
इसके साथ साथ उसके लिए जातीय जनगणना भी करानी पड़ेगी। ये सारी प्रक्रियाएं कहीं ना कहीं एक तरफ से बढ़ना शुरू कर चुकी हैं। अब इसमें सबसे बड़ी बात जो है कि पहले चरण में अगर यदि आप देखते हैं तो 2024 में कई राज्यों में चुनाव हुए हैं और कई राज्यों में चुनाव होने हैं।
होने वाले हैं बिल्कुल।
2023 में अभी आपने देखा कि पांच राज्यों के चुनाव हुए।
जी जी।
इसके बाद 2024 में जो चुनाव होने वाले हैं उनमें से जो राज्य हैं, आठ राज्यों में चुनाव 2024 में होने वाले हैं, जिसमें जून में कुछ राज्यों के कार्यकाल खत्म हो रहे हैं, जिसमें आंध्र प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश है, उड़ीसा है, सिक्किम है। इसके अलावे आपको बता दें कि हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड और दिल्ली का जो कार्यकाल है इसमें पांच से छह महीने का कार्यकाल बच जाता है जून तक। तो इसके लिए भी एक प्रक्रिया अपनानी पड़ेगी, जो अंतरिम सरकार वाली बात हमने कही है।
जी।
इसके बाद दूसरे चरण की बात करें तो दूसरे चरण में 2025 में छह राज्यों का चुनाव होना है, जिसमें Bihar भी शामिल है। तो इन छह राज्यों के चुनाव में मौजूदा जो कार्यकाल है Bihar सरकार का, वो शेष साढ़े तीन साल बचा हुआ है।
बचा बिल्कुल बिल्कुल।
अभी अभी हम 2029 की बात कर रहे हैं।
जी जी जी।
अभी तो आप देख रहे हैं कि एक साल कुछ महीने बचा हुआ है, नवंबर में चुनाव होना है तो एक साल कुछ महीने।
एक साल बिल्कुल बिल्कुल।
उसी के तरह असम, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और पुडुचेरी मौजूदा कार्यकाल जो उनका होगा तीन से सात महीने का घटेगा, इसलिए कि उनका पूरा उनतीस में नहीं हो रहा है, उनतीस से पहले हो रहा है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
तो उनतीस के बाद छह सात महीना उनके पास बचा रहेगा।
जी।
तो ऐसी स्थिति में उस राज्य को भी चुनाव कराया सकता है। और जिस तरह की प्रक्रिया मैंने बताई कि सर्वदलीय सरकार बनाई जा सकती है या फिर अंतरिम सरकार काम कर सकती है।
हम्म हम्म।
तीसरे चरण में ग्यारह राज्यों में चुनाव होने हैं, जिनमें 2026 में चुनाव होने हैं और ये प्रक्रिया जो है 2026 में होगा तो छब्बीस से तीन उनतीस, मात्र तीन साल उनके पास बचेंगे।
जी। हम्म उनतीस।
तो उनके लिए भी वही प्रक्रिया है जिसमें उत्तर प्रदेश, गोवा, मणिपुर, पंजाब, उत्तराखंड, इनके तीन से पांच माह तक जो कार्यकाल है वो घटाए जा सकते हैं।
हम्म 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 हम्म।
मतलब उनका समय से हो जाएगा चुनाव, ताकि एक देश एक चुनाव की जो बात भारतीय जनता पार्टी
इसके साथ साथ हाँ हाँ। बिल्कुल, और उसके लिए उसके लिए वो प्रक्रिया जो है संविधान का अनुच्छेद एक सौ बहत्तर एक का पालन किया जाएगा। इसके साथ साथ नागालैंड, त्रिपुरा, इनका तेरह से सत्रह माह का कार्यकाल घटेगा। जिन राज्यों में पांच में से अधिक चुनाव होने हैं, जो पांच राज्यों के चुनाव हुए हैं, इन राज्यों को भी अगर लेके चलते हैं तो इनका भी कार्यकाल आप समझ ही रहे हैं कि दो हज़ार उनतीस में क्या होगा।
जी।
तेईस में हुआ है, उनतीस में होगा, तो इनका भी कुछ समय बचेगा, छह महीना सात महीना बच जाएगा।
बिल्कुल बचेगा तो वो कानून
तो इसके लिए एक विशेष परिस्थिति में सरकार का कार्यकाल बढ़ाया जा सकता है।
बढ़ाया जा सकता है, बिल्कुल।
यानी कि घुमा फिरा करके अगर आप देखें तो नीतीश कुमार ने जो बात कही है उस बात को भले ही दो हज़ार उनतीस के लिए लोग कह रहे हों, लेकिन नीतीश कुमार अभी जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें दो हज़ार उनतीस नहीं, एक प्रयोग Bihar में
करने जा रहे हैं।
हो सकता है कि ये प्रयोग इसी साल करके, मतलब आने वाले 2024 के चुनाव के समय ही लोकसभा के चुनाव करके Bihar कम से कम वो पहला राज्य बनना चाहेगा और एक माने रिकॉर्ड भी बनेगा कि नीतीश कुमार ने वन नेशन वन इलेक्शन की हिमायत की थी और उन्होंने 2024 में ही ये प्रक्रिया शुरू कर दी थी।
हम्म। हम्म। चौबीस के चुनाव। हम्म हम्म हम्म। वन इलेक्शन की। हम्म।
अब देखना यह भी दिलचस्प होगा कि कोविंद कमेटी का जो रिपोर्ट है उस रिपोर्ट पर क्या कुछ निकल करके सामने आता है। लेकिन इतना तो मान के चलिए कि 2024 में नीतीश कुमार जी का जो भी फैसला हो, 2029 में एक देश एक चुनाव की पूरी रणनीति और जो कार्य है वो लगभग कर लिया गया है और इसके कई सारे आयाम, कई सारे मायने हैं। अब आप इसको जैसे भी ले सकते हैं, लेकिन एक बात तो तय मान के चलिए कि भारतीय जनता पार्टी की आइडियोलॉजी से नीतीश कुमार का कनेक्शन बहुत ज्यादा रहा है।
जी।
चाहे वो नोटबंदी हो, चाहे ट्रिपल तलाक हो, चाहे सीएबी हो, सारे मामले पर नीतीश कुमार ने सहमति दी है और एक बार फिर से ऐसा हो सकता है कि इस मामले पर भी वो सहमति दें और 2024 में 2025 का चुनाव हो जाए।
जी। शराबबंदी। हम्म। हम्म। चलिए, तो 2024 में 25 का चुनाव हो जाएगा। नीतीश कुमार की जो रणनीति और राजनीति है वो बेहद भारतीय जनता पार्टी से मिलती जुलती रही है। कई ऐसे फैसले जो नीतीश कुमार के द्वारा लिए गए उसे भारतीय जनता पार्टी ने अडॉप्ट किया है, ऐसा दिखता भी है। और ये एक नेशन एक इलेक्शन की जो चर्चा बार-बार भारतीय जनता पार्टी करती रही है, उसका स्क्रिप्ट किस तरीके से रचा जा रहा है, बाबा ने एक-एक पॉइंट समझा दिया भीतर की बात में। चर्चाएं लगातार भीतर की बात में हम करते रहेंगे। फिलहाल अभी के लिए इतना है। देखते रहिए Bharat Live, खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।